यहां आप जो यह सवातरा देख रहे हैं यह जो सवातरा है यह सणक दूर घट्ना में मığın मरे हुए है हम यह पे कुछ परीजनों से बात कर Schwe álre e बताना चाहें। लिए आप साणक दूर घट्ना से मरने's अ क्या बहुत ज्यादा बढ़ गई है क्योंकि उतने अच्छे परकार के संड़क नहीं है सरकार उसके परती ध्यान भी नहीं देता है और आए दिन देखा जाता है कि बहुत सारे लोग मरते भी हैं अकिर यह जो दुरघटना हुआ था किस परकार से हुआ इस पीड है सब गाड था इसी जगह पर और यहीं पर मने के खड़ा था ओटो रोकने के लिए और हाइस पीड में गाड़ी था और उसको सीधे सीधे तकर मार दिया आप सोच सकते हैं आज के नोजवानों को जदिया आप गाड़ी चलाते देखेंगे तो आपको भी लगेगा कि भाई यह क्या कर आईए कि हाई स्पीड इसमें ना चले पर सासन इस पर रोक लगावे इस रोड को किलियर करें इस रोड में बहुँ सरा दिजियों को हम चाहेंगे कि जैसे सरकार का प्रावधान है सरकार को परिजनों को यहां पर दिया जाना चाहिए क्योंकि आप देखेंगे यह निर्दोस लोग हर गाउं में अवर फ्लाइ होना चाहिए मस जो रही है जैसा कि घर्टना इस चाहिड हुआ था या फिर उधर हुआ था यह इसी जुझगा पर देख सकते हैं यह जो फॉर लाइन यह है लेकिन यह जो हैं फॉर लाइन इधर है लेकिन यह साइड जब यहां पर हाइए स्वीड में गाडिया चला करके लोग गुजरते हैं अब आप समझे इधर घर वगिरा है लोग तो बाहर आते जाते ही रहेंगे और यहां पे जो निर्दोस लोग हैं खड़ा रहेंगे उसको ठोक करके चले जाएंगे तो कैसा रहेगा सरकार को इसके परती ध्यान देना चाहिए और जहां पर भी गाव है वहां पर फ्लाय ओबर की ताकि हाई स्विड में लोग गाड़ी ना चला सके और वैसे लोग जो हाई एक चलते तो हैं उसको खुद का जान का तो जोखी में डालना है लेकिन साथी साथ वैसे निर्दोस लोगों को भी जान जोखी में डाल दिया जाता है और यहां पे भी वहीं हुआ है क्या कहिए चाप उसका कोई नहीं उसका गहर का चिराग बूद गीए उस तरह का है उसकी मा बघल ने थी यहीं पड़ी और फी तो फॉटा था और हम यहां ही गाए को हम पुआल दे रहे हैं मेरे सामने दुखत घर्टना हुआ यह सुनने को मिल रहा है कि उसका पिताजी भी यहीं पे डेट किये थे बस बगल में क्या जब बोल रहे हैं पहले हैं उनके पिताजी के भी इसी जगह हुआ था आज से 15 साल पहले और उसी जगह पर उनके लड़का का भी हुआ लोग कमाउन में तक हैंगे क्योंकि गांव मैं यहीं रहन है उसको कसलिए है हथ्या होने लगे और यहां पे सड़क दुर घरणा में वें लगे तो सभी को दिकत है पार से उपर होने के लिए लोगों को सोचना पड़ रहा है इस पर खेतिवारी होता है जानवर ले जाने में बच्चा को पार कर रहे हैं जैसा कि आप अब लोग कितना आगे घूम करके आएंगे यह भी सोचने की जरूरत है यहां पर किसी परकार से बना हुआ है ताकि लोग आजा सके तो यहां पर यह ध्यान देना चाहिए कि जहां पर गाव दूसरे तरफ पड़ता है वहां एक फलाय अबर बना दिया जाए ताकि साड़क पर गाणियां आते जाती रहे और उपर से लोग आपना आना जाना कर सके तो क्या कहना चाहेंगे चचाप को कहने का मतलब यही है कि देखें हम लोग का रैट साड्विधर बस्ती पड़ जाता है कुछ हम लोग का इधर भी पड़ जाता है जिसके चलता हम लोग खेती kी रचती वी दर है और इसी सड्विष्टा इसटेश्ट इसी सड्व ही है प्रामरी स्कोल है छोटा छुटा- सरकार और पत्परिवहन विभाग के द्वारा इस पर ध्यान दिया जाए और जल्द से जल्द यहां पर एक्षन लिया जाए क्योंकि आये दीन दुर्घटना की संख्यां बढ़ते चला जाता है और सड़क दुर्घटना से निर्दोस लोगों की मोत हो जाता है तो बस सरकार की नजरों को इस ओर आकर्शन करने का काम करने का परियास करते हैं और कहते हैं कि यहां पर फ्लाय उबर बनाया जाए आप जो घटना हुए उससे घटना हुआ जिस घर का बैक्तिलों का देखिये महिला लोग वहां पर खड़ी है कितना दूरी वहां से आप सोच सकते हैं कि कोई यह सोचा नहीं होगा कि इस परकार का दुर्घटना हो जाएगा लेकिन आये दिन होते रहता है तो बस इन सभी गराम जाना दिया जाए ताकि ग्रामीनों को आने जाने में सुईदा हो और इसी के साथ सणक दुर्घटना भी कम हो सकेगा तो सफर नया भारत से नए और नए इस जो राजमार्ग है इस पर फ्लाइवर की कामना करते हुए स्याम कुमार के साथ मैं आनंद बर्मा जय हिंद वंद करें मातरम